Hello friends, subscribe to our channel Pharma for You and hit the bell icon for regular pharmacy updates.
Hello friends, welcome to Pharma for you. आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Pharmacist Vacancy जो कि निकली है UPRVUNL के अंदर, यानी कि Uttar Pradesh Rajya Vidyut Utpadan Nigam Limited के अंदर, या आप कह सकते हैं यूपी इलेक्ट्रिक बोर्ड के अंदर। और ये रेगुलर Jobs हैं। फिर लोग कमेंट्स से पूछते हैं कि हमें और Jobs के बारे में अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कहाँ से मिलेगी, तो आप हमारी website W W dot pharma for you dot in को Subscribe कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डेली गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट दोनों तरह की Jobs के अपडेट्स ईमेल पर मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो वैकेंसी है ये निकली है Uttar Pradesh Rajya Vidyut Utpadan Nigam Limited के अंदर, यानी Uttar Pradesh के लिए रहेगी वैकेंसी। तो देखिए जो वैकेंसी है वो सीधी भर्ती से पूरी की जाएगी, दैट मीन्स, uh, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, यानी कि एग्ज़ाम होने वाला है और उसके बाद आपको जॉब पे रख लिया जाएगा। इसके लिए सारे भारतीय नागरिक आवेदन कर सकते हैं, जो कि ऑनलाइन मोड से ही फिल करे जाएंगे। जो वैकेंसी हम लोगों के काम की है वो है Pharmacist की वैकेंसी। इसका जो पोस्ट कोड है वो 9 है, नंबर ऑफ पोस्ट है 17, अनारक्षित है 9, ओ बी सी 5, एस सी 2 और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए है 1 और भूतपूर्व सैनिक के लिए है 1। टोटल नंबर ऑफ पोजीशन है 17। अब देखिए जो काम की बात है वो है उक्त पदों पर आरक्षण Uttar Pradesh राज्य के मूल निवासियों को ही अनुमन्य है। दैट मीन्स कि अगर आप S T, S C, O B C से फिल करते हैं तो वो सिर्फ यूपी के कैंडिडेट्स ही फिल कर पाएंगे। अन्य प्रदेशों के अभ्यर्थी अनारक्षित वर्ग के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। तो जो आउट ऑफ यूपी हैं, जो भी हमारे व्यूअर्स आउट ऑफ यूपी हैं, अगर वो इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो वो जनरल के अंदर ही फिल करेंगे, यानी सिर्फ 9 सीट्स के लिए ही फाइटिंग करेंगे। सैलरी की बात करें तो Pharmacist का जो पद कोड है 9 है, जो लेवल मैट्रिक्स जो मिलेगा वो मिलेगा 5, 29,800 से 94,300, ये ग्रेड पे होता है। तो आपकी सैलरी अराउंड 30,000 के आसपास मिलनी है आपको स्टार्टिंग में। और जो भत्ते होंगे वो Uttar Pradesh Rajya Vidyut Utpadan Nigam Limited में लागू नियमानुसार होंगे। अब देखिए जैसे गवर्नमेंट जॉब है तो आपकी सैलरी जो होने वाली है वो है 30,000 के आसपास। अब देखिए Pharmacist पोस्ट कोड 9 की अगर बात करें तो जो क्वालिफिकेशन चाहिएगी वो है Pharmacist का डिप्लोमा Uttar Pradesh शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से। अब देखिए पहले तो इन लोगों ने यहाँ मेंशन किया था कि Uttar Pradesh से बाहर से भी स्टूडेंट्स फिल कर सकते हैं। अब इन्होंने यहाँ पर एक क्लॉज और डाल दिया है कि Uttar Pradesh शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से, अगर आप यूपी से नहीं हैं तो कैसे आप, अ, Uttar Pradesh शासन द्वारा मान्यता प्राप्त से कर पाएंगे। और Uttar Pradesh Pharmacy काउंसिल से पंजीकृत भी होना चाहिए वही डिप्लोमा।
और नोट भी दिया, diploma from distance learning education shall not be eligible और डिप्लोमा और provisional diploma must be completed at the time of submission of application. तो आपका डिप्लोमा है वो जो पूरा हो जाना चाहिए पहले एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने से पहले। तो यूपी के लिए तो देखिए आप आसानी से इसे भर पाएंगे। जो बाहर के कैंडिडेट से एक बार यहाँ पर कॉल करके कंफर्म कर लें, क्योंकि मेरे हिसाब से तो आप फिल कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन के अंदर वो यूपी का ही मांगता है pharmacy council का रजिस्ट्रेशन, तो आप इसे फिल नहीं कर पाएंगे। एज की अगर बात करें तो आयु की गणना जो होने वाली है वो होगी एक एक दो हज़ार बीस तक की जाएगी। और Pharmacist पद कोड नाइन के लिए जो न्यूनतम है वो एटीन ईयर्स है और अधिकतम है वो है चालीस साल। आयु में छूट की बात करें तो देखिए आप अनुसूचित जाति, एस टी, एस सी और ओ बी सी जो कि नॉन क्रीमी लेयर के अभ्यर्थी हैं और जो Uttar Pradesh के ही मूल निवासी हैं, डोमिसाइल ऑफ यूपी, उनकी जो आयु सीमा है उसमें पाँच वर्ष की छूट दी जाती है। और उसके अलावा आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से इसमें नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक दी है। आवेदन शुल्क की बात करें जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, तो सारे पदों के लिए एस टी, एस सी और ओ बी सी के लिए ये रहेगा सात सौ रुपये और अन्य श्रेणी यानी जनरल के लिए रहेगा हज़ार रुपये। हम अन्य प्रमाण पत्रों की प्रस्तुतिकरण, इसमें जब आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है तो आपको जो फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स है वो वहाँ पर लेकर जाने हैं। एक तो आपका एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र, पासपोर्ट साइज़ के दो फोटोग्राफ और एक आपका वैलिड फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड। ये तीन चीज़ें आपको लेकर जानी है सीबीटी के टाइम। और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपको अपने डिप्लोमा की मार्कशीट और बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने फॉर्म के अंदर फिल किए हैं उनकी ओरिजिनल कॉपीज़ और फोटो कॉपीज़ लेकर जाना है आपको। उसके बाद अनापत्ति प्रमाण पत्र, अगर आप कहीं सरकारी कार्यालय में कार्यरत हैं तो आपको एक एनओसी भी लेकर जानी पड़ेगी at the time of document verification. अब विवाहित स्थिति में देखिए, ऐसे पुरुष महिला अभ्यर्थी जो एक से अधिक जीवित पत्नी पति रखते हों तो वो चयनित, वो एग्ज़ाम नहीं दे सकते। मोर देन टू स्पाउस है किसी के तो वो लोग ये एग्ज़ाम नहीं देख सक, नहीं दे सकते हैं। चयन प्रक्रिया की अगर बात करें एग्ज़ामिनेशन की, तो देखिए सीबीटी होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जिसकी जो अवधि होगी वो होगी तीन घंटे। Pharmacist के लिए जो सीबीटी होगा वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसी के अकॉर्डिंग शॉर्ट लिस्टेड यानी कि मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा सत्रह पोस्ट के लिए। अब अगर हम सिलेबस की बात करें तो Pharmacist पोस्ट कोड नौ के लिए जो एग्ज़ाम होने वाला है वो देखिए आप पार्ट वन जो रहेगा वो उसमें वन फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे जो कि उसमें सिलेबस आने वाला है डिप्लोमा का, जो UP technical board, technical education board द्वारा यूपी के कॉलेजेस में चलता है, वही डिप्लोमा का सिलेबस यहाँ पर पूरा होगा। और डिप्लोमा पार्ट सेकंड के अंदर आपको 50 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, जिसके अंदर general Hindi, general knowledge and reasoning रहेगा। और प्रत्येक एक सही क्वेश्चन के लिए एक मार्क मिलने वाला है आपको, और एक गलत आंसर के लिए आपको पॉइंट टू फाइव मार्क्स कटने वाले हैं। तो ध्यान रखिएगा कि आप कम से कम क्वेश्चन गलत लग, गलत करें, जिसमें आप कंफर्म हो वही क्वेश्चन को टिक करें, क्योंकि एक नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर है और सीट्स बड़ी कम है। परीक्षा स्थान की बात करें तो जो सीबीटी रहेगा वो लखनऊ, प्रयागराज, कानपुर, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, गाज़ियाबाद, नोएडा एवं ग्रेटर नोएडा शहर में ही होगा। ओके, तो अब आपको आवेदन कैसे करना है? आवेदन के लिए आपको W W dot U P R V U N L dot O R G website पर जाके वहाँ पे अपना फॉर्म को फिलअप करना है। जो आवेदन के भरने की तिथि है स्टार्टिंग वो है सात तीन दो हज़ार बीस, यानी कि आज से, और ऑनलाइन आवेदन पत्र की अंतिम तिथि जो रहेगी वो रहेगी छः चार दो हज़ार बीस तक। आवेदन शुल्क जमा करने की लास्ट डेट रहेगी आठ चार दो हज़ार बीस, जो कि जनरल के लिए हज़ार और S T S C O B C के लिए है सात सौ रुपये। तो ये सारी जानकारी थी यूपी में Pharmacist Vacancy जो कि निकली है यूपी इलेक्ट्रिकल बोर्ड के अंदर। तो ऐसे ही और वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को देखते रहें और Subscribe करना ना भूलें। Thank you so much.